उत्तर प्रदेश का चुनावी पारा एकदम गर्म है प्रदेश के साथ चरणों में से तीन चरण के चुनाव हो चुके हैं सभी पार्टियां अपने स्टार प्रचारकों के साथ धुआधार रेलिया कर रही हैं डिमपल यादव भी इनी स्टार प्रचारकों में से एक हैं जिन्होंने समाजवादी पार्टि को जीत दिलाने के लिए कमर कस रखी है और लगातार चुनाव प्रचार और रेलियों को संबोधित कर रही हैं समाजवादी कारेकरता सपा के राश्रिय अध्यक्ष और सूबे के मुखि मंत्री अखिलेश यादव की पतनी डिमपल यादव को डिमपल भावी कहकर बुलाते हैं सपा के यही कारेकरता डिमपल भावी के लिए परिशानी का सबब बन गए दरसल सपा केंडिडेट्स की जीत पक्की करने के लिए टिमपल यादव लगातार हर रोज रैलियों को संबोधित कर रही है इसी क्रम में सोमवार को टिमपल यादव, इलहाबाद और हंडिया में जनसभाओं को संबोधित करने पहुँची थी जहाँ पर उन्होंने केंडर सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी पर जम कर हमला बोला लेकिन इस दोरान वो अपने फैन कारेकरताओं से परिशान दिखी टिमपल भावी की परिशानी का सबब बना, उन्हें देखने, उनके साथ फोटो खिचवाने और वीडियो बनवाने के लिए मची होड टिमपल यादव ने जहां भी जनसभाई की, वहाँ पर समाजवादी पार्टी के कारेकरताओं ने उन्हें देखने, उनके साथ सेलफी लेने और उनका वीडियो बनाने की धुन में उन्हें खुब परिशान किया हंडिय और इलहाबाद दोनों जगा डिमपल ने कई बार मंच से इशारा किया की, फैन कारेकरता मंच से दूर रहें लेकिन जब युवा कारेकरता नहीं माने, तो डिमपल ने उनमें से ज्यादा हुरदंग करने वालों की पहचान करनी शुरू कर दी डिमपल ने पहले उनसे उनका नाम पूछना शुरू किया और कहा कि आपका नाम मैं भाईया को दूंगी एनमेफ न्यूस के रिपोर्ट